Hello friends, welcome to my channel Sabita's kitchen diary. आज हम लोग बना रहे हैं Shorshe Pabda. पाबदा एक फ़िश है। ये आप लोग जिस देख देख रहे हैं, मैंने पाबदा फ़िश को नमक, हल्दी और चिली पाउडर से मैरिनेट किया, देन उसको मस्टर्ड ऑयल में हल्का सा फ्राई कर दिया। उसको Shorshe Pabda का मतलब मस्टर्ड पेस्ट, मस्टर्ड को मैं ग्रीन चिली दे के पेस्ट बनाई हूँ और इसको छन्नी में छान देती हूँ। उसके बाद हम लोग एक मीडियम साइज़ का टमाटर को कट करके रखते हैं, ग्रीन चिली को दो या तीन ग्रीन चिली स्लिट करके रखते हैं, धनिया पत्ता को हम लोग फाइनली चॉप करके रखेंगे और इसको बनाएंगे। अभी कढ़ाई बिठा दिए। कढ़ाई बिठाने के बाद इसमें जो छोंक हम डालेंगे वो है कालौंजी या जिसको बोलते हैं एक्चुअली काला जीरा। कालौंजी और ग्रीन चिली को जो स्लिट करके रखे थे उसको यूज करेंगे छोंक के लिए। ये छोंक जब रेडी हो जाएगा उसमें हम लोग क्या करेंगे, जो टमाटो को फाइनली चॉप करके हम रखे हैं वो टमाटो को इसमें डाल देंगे। सो, यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहती हूँ, ये जो Shorshe Pabda है ये एक बंगाली डिश है। मैं इसको मेरे मुताबिक बना बना रही हूँ, थोड़ा सा ट्विस्ट है जो ओरिजिनल डिश है। ओरिजिनल डिश में टमाटो यूज़ नहीं होता, बट यहाँ पे मैं टमाटर डाली हूँ क्योंकि मुझे मस्टर्ड पेस्ट में टमाटर का जो ब्लेंड वो बहुत अच्छा लगता है। ये जो थोड़ा सा उड़ीसा का टच मैं दे रही हूँ। उड़ीसा में जो मस्टर्ड पेस्ट में हम लोग जो फिश बनाते हैं उसको माछ बेसर बोलते हैं, इसीलिए ये Shorshe Pabda बनाने के टाइम मैं थोड़ा टमाटर इसमें यूज़ करती हूँ। इसका जो टैंगीनेस है वो मुझे फिश में अच्छा लगता है। उसके बाद इसमें हम लोग डालेंगे स्वाद के मुताबिक सॉल्ट, थोड़ा सा टर्मरिक और थोड़ा सा chilli powder. Chilli powder again आप लोग आपके स्वाद के हिसाब से डालिए। मैं यहाँ पे काश्मीरी रेड चिली यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैंने ग्रीन चिली स्लिट किया हुआ यूज़ कर चुकी हूँ ऑलरेडी। आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा तीखापन अच्छा लगता है तो normal chilli powder half teaspoon full आप लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं। करने के बाद इसको थोड़ा सा टमाटर को सॉफ्ट होने तक वेट कीजिएगा। टमाटर सॉफ्ट हो जाएगा, दो दो मिनट से टमाटो सॉफ्ट हो जाता है। और एक बार मैं रिपीट कर रही हूँ, इसमें ओनली मस्टर्ड ऑयल यूज करिएगा, फिर वो फिश का जो फ्लेवर वो उभर के आएगा वो ग्रेवी के अंदर से। आ, कोई भी मस्टर्ड पेस्ट करी में आप रिफाइंड ऑयल यूज़ करेंगे तो उसका जो टेस्ट है वो कम हो जाएगा। इसमें मेरा और एक ट्विस्ट भी मैंने डाली, वो है थोड़ा सा कटा हुआ, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। बंगाली लोग धनिया पत्ता यूज़ नहीं करते हैं Shorshe Pabda में, बट मुझे इसका फ्लेवर अच्छा लगता है टमाटो के साथ, तो मैंने इसको ऐड किया। ये कंपलसरी नहीं है, आप नहीं चाहते हैं तो आप बिना बिना धनिया पत्ता यूज़ करके भी ये डिश को बना सकते हैं। कोई ऐसा कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप ये चीज़ को ज़रूर डालें। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बताती हूँ, हम लोग जो मस्टर्ड पेस्ट यूज़ कर रहे हैं उसमें मैं यूज़ कर रही हूँ जिसको बोलते हैं वाइट मस्टर्ड या येलो मस्टर्ड। ब्लैक मस्टर्ड का जो छिलका है वो बहुत ज़्यादा एसिडिटी क्रिएट करता है, इसीलिए ज़्यादातर इसमें येलो मस्टर्ड ही यूज होता है। येलो मस्टर्ड का पेस्ट बनाने के बाद मैं इसको छन्नी में एक बार स्टेन कर दिया सो that उसका जो छिलका है वो रहने जाए। वो छिलका एक्चुअली एसिडिटी क्रिएट करता है। सो, जो बंगाली ओरिजिनल डिश है Shorshe Pabda का, उसमें ये लोग थोड़ा सा हल्का सा खसखस या पॉपी सीड्स मस्टर्ड को ग्राइंड करने के टाइम डालते हैं, बट मैं ओनली मस्टर्ड और ग्रीन चिली का पेस्ट बनाई हूँ। पोस्तो, खसखस या पॉपी सीड्स मैंने यूज़ नहीं की हूँ इसमें। बट आप चाहते हैं तो थोड़ा सा फ्लेवर देने के लिए हाफ टी स्पून फुल ऑफ पोस्तो भी इसके साथ ग्राइंड कर सकते हैं। सो, ये हो गया। अभी हम लोग इसमें डालेंगे स्वाद के मुताबिक नमक। नमक डालने के बाद एक्चुअली और एक चीज़ भी मैं यहाँ पर बोलना चाहती हूँ कि जब हम लोग मस्टर्ड पेस्ट यूज़ करते हैं उसको ज़्यादा भुनिए मत, भुनने से उसमें एक बिटरनेस आ जाता है। सो, इसको कम से कम टाइम जस्ट वेट कीजिए, जैसे वो मसाला पूरा मसाला पूरा ठीक से टमाटर और ग्रीन चिली और धनिया पत्ता के साथ आ, मिक्स हो जाए। उसके बाद जितना ग्रेवी हम लोगों को चाहिए आ, वही हिसाब से हम लोग वार्म वाटर इसमें ऐड करेंगे। सो, ठंडा पानी मत डालिएगा। जैसे मैंने हर टाइम आप लोगों को बोलती हूँ, कोई ग्रेवी डिश बनाने के टाइम आप लोग गुनगुना पानी यानी कि वार्म वाटर ऐड करिएगा, उसमें स्वाद उभर के आती है। सो, पानी डालने के बाद हम मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसमें हम लोग एक पिंच ऑफ शुगर भी डालते हैं, क्योंकि वो टेस्ट को बैलेंस करने के लिए थोड़ा सा हल्का सा शुगर का ज़रूरत होता है। हम लोग टमाटो यूज़ किए, उसका टैंगीनेस तो रहता है, सो थोड़ा सा एक पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड करेंगे तो उसका जो असली टेस्ट है वो आपको मिलेगा। ग्रेवी में उबल आ जाने के बाद हम लोग उसमें जो फ्राई किया हुआ पाबदा फिश है उसको डालेंगे। एक चीज़ का याद रहे, ये पाबदा फिश बहुत सॉफ्ट है, उसको जब डालेंगे या ग्रेवी के ग्रेवी से निकाल कर जब प्लेट में लेंगे उसको बहुत एक्चुअली केयरफुली आप लोगों को उठाना पड़ेगा, नहीं तो टूट जाएगा। सो, अभी फ़िश डालने के बाद हम लोग छोड़ देंगे पाँच मिनट ग्रेवी में फ़िश को अच्छा से पक जाने के लिए। पक जाने के लिए नहीं, उसके अंदर जो ग्रेवी का फ्लेवर है पूरा चला जाता है और फिश और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। उसके बाद हम लोग उसमें finely chopped coriander leaves and green chilli को स्लिट करके ऊपर डाल देंगे। अभी हमारा ये डिश पूरा ख़त्म हो गया है। ट्विस्टर वही है जो कच्चा मस्टर्ड ऑयल है, जो रॉ मस्टर्ड ऑयल है, उसको आप लोग एकदम लास्ट में चार पांच ड्रॉप ज़रूर डालिएगा।
सो शोरशे का शोरशे मतलब मस्टर्ड ग्रेवी में जो चीज़ हम लोग तैयार करते हैं वो भेज हो या नॉन वेज हो, भेज का भी मस्टर्ड ऑयल यूज़ करके, सॉरी मस्टर्ड पेस्ट यूज़ करके कैसे डिश बनाया जाता है उसको भी मैं दिखाऊंगी आगे आप लोगों को। अभी नॉन वेज में दिखा रही हूँ। सो जो मैं बोलना चाहती थी, मस्टर्ड पेस्ट का कोई भी चीज़ बनाने के टाइम उसके ऊपर थोड़ा सा रॉ मस्टर्ड ऑयल ज़रूर दीजिएगा, उसका एरोमा बहुत अच्छा लगता है। गर्मा गर्म Shorshe Pabda आप लोगों के लिए तैयार है।